तो लिखता हूँ तो यादव हूँ।
यानी कि हम दूध बेचने का काम करते थे।
बेचने काम करते दस लाख सत्तर हज़ार।
दस लाख सत्तर हज़ार।
जैसे कि सर मैं जब दूध बेच रहा था तो मेरा सपना था सर साइकिल से बाइक तक की। मैं आज की अगर बात करूँ सर तो मेरे पास ग्रैंड विटारा है। यहाँ पे सिस्टम में अगर चौदह महीने के लिए भी अगर घर से बाहर रहता है सर तो हंड्रेड परसेंट कहीं न कहीं यहाँ पे YTM में सफल हो जाता है।
बहुत ही शानदार। नमस्कार YTM परिवार, और स्वागत है आप सभी का सीजन टू ऑफ YTM के SLSL successful lessons with successful leaders की इस वीडियो सीरीज में। और आज के हमारे मेहमान हैं धनंजय यादव जी, जो कि रायपुर छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं। और ख़ास बात यह है कि दूध वाला बना लखपति लीडर, और बहुत ही रोचक आज का ये इंटरव्यू होने वाला है। तो धनंजय सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसा लग रहा है धनंजय सर आके आज?
बहुत बढ़िया सर, बहुत अच्छा लग रहा है। और सबसे पहले मैं YTM के दाता कमल नारायण साहू जी को कोटि कोटि धन्यवाद करूंगा, प्रणाम करूंगा कि इतना अच्छा प्लेटफॉर्म आपने तैयार किया और हमको जो दूध वाले से आज यहाँ पे लखपति लीडर आपने बनाया सर, बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद धनंजय जी। और निश्चित रूप से आज का ये इंटरव्यू बहुत ही शानदार होने वाला है। तो धनंजय सर, हम लोग शुरुआत करते हैं और शुरू करेंगे आपकी जीवन की कुछ बातों से कि जैसा आपका जन्म कब हुआ, आपके पारिवारिक पृष्ठभूमि, परिवार में कौन-कौन लोग हैं और आपकी शैक्षणिक योग्यता कहाँ तक आपकी पढ़ाई लिखाई हुई।
जी। आ, मेरा अगर जन्म का अगर बात करूं सर तो छः नौ उन्नीस सौ छियानवे का मेरा जन्म है। और मैं मेरा अगर जन्म स्थल की अगर बात करूं तो आरंग रायपुर का जन्म है, छत्तीसगढ़ का।
छत्तीसगढ़।
और अगर पढ़ाई का बात करें तो मैं बारहवीं पास आउट हूँ सर।
अच्छा।
जी। और पारिवारिक में अगर मैं बात करूं तो मेरी मम्मी है, भाई है, दो बहन है, मेरी बीबी है और दो बच्चे हैं अभी पारिवारिक में। और स्थिति की अगर बात करूं सर, पारिवारिक की स्थिति का अगर बात करूं, स्टार्टिंग में जब हम लोग आरंग जब आए थे तो पहले तो महासमुंद ज़िले का रहने वाले थे, छत्तीसगढ़ का। आ, जब स्टार्टअप में जब आए थे 25 से 26 साल पहले, माता पिता एक रोज़गार खोजने की ज़रूरत था, उसको रोज़गार की ज़रूरत था, तब वो बावन केरा से लगभग अगर आरंग की दूरी से बात करें तो 40 से 45 किलोमीटर की दूरी में रहते रहते थे। बावन केरा एक गांव है, वहाँ से उठ के उन्हें आरंग रोजगार खोजने के लिए आए,
अच्छा, काम ढूंढने के लिए आए और यहीं फिर बस गए।
बस गए सर।
चलो, बहुत अच्छी बात है।
जी।
देखिए, बहुत अच्छा विषय है कि कभी-कभी राही को मंजिल कहाँ मिलती है राही को खुद नहीं पता चलता, और राही बस चलते जाता है। जब उद्देश्य होता है, पर्पस होता है, तो कहीं ना कहीं राही को मंजिल मिल जाता है। जिस तरीके से धनंजय जी के माता जी पिताजी को एक काम चाहिए था, एक पर्पस था, तो वो आरंग में आकर बस गए।
जी।
चलो बहुत बढ़िया धनंजय जी। और आगे हम जानना चाहेंगे कि डायरेक्ट सेलिंग के पूर्व आपका सफ़र को थोड़ा हम प्रकाश डालना चाहें कि इससे पहले आप क्या करते थे, अपना थोड़ा सा संघर्ष का भी जीवन का दिन होगा तो वो सफ़र बताइए कि जीवनोपार्जन के लिए पहली मर्तबा आप कौन से काम किए थे या डायरेक्ट सेलिंग से पहले क्या कर रहे थे?
जी। देखिए सर, मैं धनंजय कुमार यादव तो लिखता हूँ तो यादव हूँ, और आज हमारा काम ही है कि गाय भैंस का काम काम था, और आज भी मेरे घर में डेयरी फार्म है सर।
अच्छा,
और डेयरी फार्म रहते हुए उसी डेयरी फार्म का दूध को मैं सप्लाई करने का काम करता था, घरों घर जाके मैं दूध डालने का काम।
यानी कि हम हिंदी में इसको कहेंगे तो ऑडियंस ज़्यादा कनेक्ट होंगे।
जी जी।
सप्लाई तो अंग्रेजी हो गया, यानी कि हम दूध बेचने का काम करते थे।
जी जी। बेचने काम करते थे।
चलो बहुत बढ़िया।
जी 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 जी।
हम्म।
उसके उससे पहले उसके बाद मैं पढ़ाई करते करते मेरा एक जिज्ञासा था कि मेरे को कुछ न कुछ करना है, बड़ा करना है, कि ऐसे ही काम का तलाश कर रहे थे तो दूध बेचने कहीं गया था, तो मेरे जो सीनियर जो थे वो कहीं ना कहीं ये YTM के बारे में बता रहे थे। तो YTM के जब बारे में बता रहे थे तो मैं उसको पाँच मिनट जब रुक के सुना, तो YTM में आने का रीज़न एक ही था सर कि YTM का जब प्रोडक्ट के बारे में जब बता रहा था, जो मेरे जो सीनियर थे, तो वो मेरी जो दीदी थी उसको साइटिका की समस्या थी, और साइटिका की समस्या थी तो दो साल से उसको इलाज करवा रहे थे अपन, और दो साल से जब उसको इलाज करवा रहे थे सर तो ठीक नहीं हो पा रही थी, वो बेड में कंटिन्यू रहती थी, उसको बाथरूम भी अगर ले जाना रहता था तो उसको दो लोग व्यक्ति जब पकड़ के ले गया लेके जाते थे तभी वो बाथरूम कर पाते थे।
यानी कि पैर में इतनी कमजोरी थी कि वो अपना डेली जो काम होता है उसके लिए भी अपने सक्षम नहीं थी।
इस स्थिति में हाँ जी। जी जी। जी, वो भी सक्षम नहीं थी। तो मेरे को YTM के बारे में पता चला और मैं दूध डालने गया था, वहीं में वो साइटिका के बारे में जब चर्चा किया तो सीनियर ने बोला ये प्रोडक्ट आप चलाइए। फिर मैं उस प्रोडक्ट को चलाया सर, तो इतना बेहतर रिजल्ट आया मेरे को, बहुत बेहतर रिजल्ट आया सर। तो रिजल्ट तो आया, लेकिन उस समय मैंने सर को पूछा, फुल एमआरपी में लगा के दिया था, तो एमआरपी में उसको पूछा सस्ता कैसे पड़ेगा, तो सस्ता कैसे पड़ेगा, तो उसने सिस्टम को बताया। और मेरे को काम की भी तलाश थी सर उस समय, आ, काम बहुत सारे ऐसे काम किया था कि कुली का भी काम किया था मिस्त्री लोग के साथ लग के, मैं मिस्त्री लोग के साथ वो लैंड फिटिंग का भी काम किया, ऐसे बहुत सारे काम किया जिसमें सफलता मिल जाए, ऐसा कोई काम नहीं किया हूँ, नहीं मतलब मिला मेरे को, जो मिला उसको मैं किया सफल होने के लिए। फिर लास्ट टाइम इस सिस्टम के बारे में बताया, फिर मैं धीरे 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 कनेक्ट हुआ सर इस काम से।
क्या बात है, बहुत शानदार।
जी।
यानी कि धनंजय जी सबसे बेहतरीन जो है वो हमारे उत्पाद, हमारे प्रोडक्ट से आंदोलित होके इस व्यवसाय को चालू की। और कहीं ना कहीं जब इंसान सोचता है, वो कहते हैं ना जब किसी चीज़ को आप पूरी शिद्दत से चाहोगे तो पूरी कायनात लग जाती है आपको उससे मिलवाने के लिए। और फिर दूध बेचने के लिए गए थे धनंजय जी, और वो क्योंकि वो सोचता, अब होता है ना आज की डेट में सबसे बड़ी समस्या ये इंसान का कि वो सोचता नहीं है। कहीं ना कहीं धनंजय दूध बेचने वाले घर में पैदा तो हुए थे, लेकिन वो कुछ अलग करना चाहते तो उसके सोच में कुछ अलग चीज़ था और फिर उनको YTM दूध बेचते वक्त ही मिल गया। तो धनंजय साहब, हम आगे जानना चाहेंगे कि डायरेक्ट सेलिंग की फिर शुरुआत कब हुई आपकी?
डायरेक्ट सेलिंग की बात की अगर करेंगे सर तो मैं, मेरे को आज भी वो दिन याद है कि मैं दूध बेचने गया था, उसके बाद पंद्रह दिन बाद मैंने जब ज्वाइनिंग किया तो तेईस तारीख था और नौवां महीना था 2016 में मैं शुरुआत किया सर डायरेक्ट सेलिंग को।
अच्छा, ग्रेट, बहुत बढ़िया।
जी।
तो YTM आपकी पहली कंपनी है कि इससे पहले?
नहीं YTM मतलब पहली कंपनी है सर मेरा। जी, फ़र्स्ट कंपनी है।
अच्छा, यानी कि आपका, आपने YTM से ही डायरेक्ट सेलिंग को समझा है।
सूरा हाँ जी जी सर।
बहुत बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त। यानी कि पहली बार में, क्योंकि ये होता नहीं है, है ना, ऐसी चीज़ें कि पहली बार में ही लोगों को जीवन बदलने वाली कंपनी मिल जाए। और 2016 में आपने शुरुआत किया, तो काफ़ी लंबा समय हो गया, आठ साल हो रहा है धनंजय जी, है ना।
जी सर जी सर। जी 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 जी।
सो हमेशा मैं अपने इंटरव्यू में एक बहुत ही बेशकीमती पंक्ति जोड़ता हूँ, जिसको मैं कहता हूँ कि अपने गुरु को ज़रूर याद किया जाए। तो इस व्यवसाय में आपको जिसने स्पॉन्सर किया उनका नाम अगर आज इस लाइव के थ्रू, इस यूट्यूब के थ्रू, इस वीडियो के थ्रू हम दें तो कहीं ना कहीं आपके गुरु का और आशीर्वाद हमको प्राप्त होगा। तो उस श्री, उस शानदार व्यक्ति का नाम?
जी, मैं अगर गुरु का अगर बात करूँ सर तो सिस्टम में लाने वाला मेरा जो गुरु था, एक लोबेस्टर खुजूर करके जो व्यक्ति था, वो मेरे को सिस्टम में लाया।
अच्छा। अच्छा अच्छा,
लेकिन होता क्या है सर, नेटवर्क में तो ला देते हैं लेकिन उस तरीके से सपोर्ट नहीं मिल पाया। तो मेरे को डायरेक्ट जब कनेक्ट हुआ धर्मेंद्र यादव सर से, जो मेरा महागुरु है, जिसके माध्यम से मैं सिस्टम को धीरे धीरे कनेक्ट हो, होते गया और सिस्टम को सीखते गया।
सही बात है, ओके,
और सिस्टम को सीखते सीखते अगर मैं स्पॉन्सर की अगर बात करूं तो आज मेरा स्पॉन्सर जो आईडी है वो धर्मेंद्र यादव सर है।
बहुत ही शानदार। यानी कि जो एक्टिव अपलाइन है आपके धर्मेंद्र यादव साहब, जो भी शुरुआत से हमारे हैं, आगे इंटरव्यू में हम धर्मेंद्र सर से भी मुलाकात करेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त पर्सनालिटी के साथ धनंजय साहब आपने अपनी करियर की शुरुआत की। तो धनंजय सर, जब आपने YTM की शुरुआत की, कहते हैं नेटवर्क मार्केटिंग में शुरुआती नतीजे थोड़े कमज़ोर होते हैं, है ना, और ये व्यवसाय वो नहीं है कि कई लोग आते हैं कि रातों रात ओवरनाइट मनी, रातों रात पैसा बन जाएगा, कुछ स्कीम स्कैम का, और ऐसे लोग भी छट भी जाते हैं।
जी। जी। जी जी जी।
लेकिन जिसको इस व्यवसाय की गहराई समझ में आती है, वो दुनिया का सारा चीज़ छांट कर भी इस बिजनेस में बने रहते हैं।
जी। जी।
तो धनंजय सर, हम जानना चाहेंगे कि पहला पे आउट आपका कितने का आया था?
जी, मैं थोड़ा सा इसके बारे में बताना चाहूँगा सर कि मैं जब 2000 मतलब 16 में जब स्टार्ट किया, उसके बाद धीरे धीरे जब कनेक्ट होते गया तो भ्रमित कुछ लोग मेरे को करते गए, तो करते करते ऐसे कुछ इन्वेस्टर सेक्टर में आया तो उसमें मैं दलदल में घुस गया।
हम्म।
और दलदल में जब घुसा सर तो इतना घुस गया कि आठ से नौ लाख दस लाख में कर्जे में चला गया था।
अच्छा।
तो चल कर्जे में जब चला गया तो उसके बाद मैं कोरोना काल आ गया, बीच में कोरोना आ गया। उसके बाद जब उस बीच में मैं फिर सिस्टम से थोड़ा बैकअप ले लिया अपने को, अपने आप को सिस्टम
अच्छा, YTM करते करते हम थोड़े से डिस्ट्रैक्ट हो गए, लोगों ने सरल तरीका बताने लग गए।
डिस्ट्रिक्ट हो गए, जी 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 जी।
हाँ हाँ
तो होता है क्योंकि भ्रमित तो किए तो फिर मैं YTM से थोड़ा सा साइड हो गया और फिर मैं अपना जो कार्य था उसको फिर संभालने लगा।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा,
फिर मेरे को सिस्टम फिर शुरुआत किया तो हेल्थ में जब शुरुआत की सर तो 2021 मतलब 9 तारीख था, आठवां महीना था, 2021 में मैंने फिर से शुरुआत किया। और जब उस डेट में जब शुरुआत किया सर तो सबसे मेरा जो पहला इनकम जो था सात हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपये का इनकम था सर स्टार्टिंग जो था।
बहुत शानदार धनंजय जी, यानी कि कंपनी से और इंडस्ट्री से आपको कोई शिकायत नहीं रही, आपने एहसास किया कि आपसे गलती हो गई, आप ज़्यादा पैसा और जल्दी पैसा के चक्कर में कुछ ऐसे सलाहकार लोगों के चक्कर में आ गए थे जिसमें समय और पैसा दोनों बर्बाद हुआ।
जी। दोनों बर्बाद हुआ सर।
तो इस इंटरव्यू के माध्यम से आप समझिए बिल्कुल कि हो सकता है आपको बेहतरीन लीडर मिला हो, हो सकता है बेहतरीन कंपनी मिली हो, लेकिन राह में चलते वक्त कोई व्यक्ति ऐसा मिलेगा, उंगली करेगा और बोलेगा कि भाई कहाँ प्रोडक्ट बेस में पड़े हो, कहाँ इतना मेहनत कर रहे हो, आओ कम मेहनत में ज़्यादा दाम दिलाता हूँ। तो धनंजय जी से आप रूबरू हो जाइए। जो गलती धनंजय जी ने किया है वो गलती आप बिल्कुल कभी मत कीजिएगा, क्योंकि धनंजय समय तो गंवाए, पैसे तो कमाए, फिर पुनः शुरुआत करके आज अपने आप को स्टेबल किए हैं और आगे की कहानी हम धनंजय के जुबान से ही जानेंगे। सो धनंजय, पहला चेक तो आपका सात हज़ार बना, फिर वापस आपने जब पुनः शुरुआत किया तो?
वापस तो फिर ऐसे बढ़ते बढ़ते सर सबसे बड़ा मैं चेक लिया सर जनवरी 2024 में मैं लिया, 21 तारीख था और 2024 21 जनवरी 2024 को मेरा सबसे बड़ा जो चेक था सर दस लाख सत्तर हज़ार का।
हम्म। अच्छा, दस लाख सत्तर हजार।
जी।
एक दूध वाला ये कह रहा है कि सात हजार रुपए से 2021 में चालू किए और आपका बड़ा चेक कब आया?
ये 24 में आया सर सबसे बड़ा जो चेक था।
2024 में, महज दो साल के अंदर 10 लाख से ऊपर का cheque, single cheque, single month का चेक आया है।
जी।
तो शायद आपको डायरेक्ट सेलिंग को, शायद आपको नेटवर्क मार्केटिंग को, शायद आपको YTM को, और शायद अब आगे की इंटरव्यू में आपको धनंजय को बहुत ही डीपली सुननी चाहिए। तो बहुत ही रो-, रोचक होते जा रहा है इंटरव्यू धनंजय आपका।
जी।
तो मैं ये जानना चाहूँगा कि सिंगल मंथ का चेक कितना बताया आपने?
दस लाख सत्तर हज़ार का।
दस लाख सत्तर हजार। तो क्या टोटल इनकम हो चुका है अभी तक आपका YTM से?
मेरा टोटल इनकम की अगर बात करें सर तो टोटल इनकम सैंतालीस लाख तिरासी हज़ार का टोटल इनकम हो चुका है सर।
यानी कि अराउंड आधा सेंचुरी धनंजय मारने वाले हैं, पचास लाख रुपए के लगभग पे आउट में पहुंचने वाले हैं। और इसलिए भी बहुत ही उत्साहित करने वाला धनंजय की स्टोरी है, क्योंकि ये एक दूध वाला के घर में जन्मे हैं और आप सभी को पता है कि जो हमारी वातावरण होती है, जो हमारा माहौल होता है, जो परवरिश जहाँ हमारी होती है, हमारी सोच भी उसी स्तर की होती है। लेकिन उस स्तर से, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि फर्श से अर्श तक पहुँचने वाली जो चीज़ें हैं, बहुत ही प्रेरित करने वाली कहानी है धनंजय जी आपका। सो धनंजय, मैं आगे पूछना चाहूँगा कि बतौर डायरेक्ट सेलर आपकी डेली रूटीन कैसे रहती है?
जी। डेली अगर रूटीन की अगर बात करें सर तो सुबह मॉर्निंग उठते हैं और मॉर्निंग में कुछ जूम मीटिंग का शुरुआत करते हैं। छः बजे सुबह एक घंटे का हमारा जूम मीटिंग रहता है और जूम मीटिंग से हमारा दिन का शुरुआत होता है सर। उसके बाद हमारा जो भी है फॉलोअप जो रहता है, उसके बाद फॉलोअप रहता है। उसके बाद हमारा डायमंड मीटिंग भी चलता है सर, जो आठ से नौ होता है, उसमें कनेक्ट होते हैं। उसके बाद नौ बजे के बाद तैयार वगैरह होके अपना फील्ड में कंटिन्यू फील्ड करते
यानी कि ये बिजनेस कहीं ना कहीं हमें शिष्टाचार में भी ले आता है, हमें डिसिप्लिन में भी ले आता है और एक ऐसे एजुकेशन सिस्टम से प्लग कर देता है कि आदमी अगर सरेंडर कर दे खुद को सिस्टम में तो भी आदमी बन के निकल जाता है।
जी। जी सर। जी।
बहुत ही शानदार धनंजय। सो धनंजय, अभी मैं बहुत ही व्यंग्यात्मक प्रश्न एक आपके साथ जोड़ूंगा, प्रश्न पूछूंगा। प्रायः मैं अपने इंटरव्यू में लोगों को ये प्रश्न पूछता हूँ क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का चलन है, हर दूसरा आदमी सोशल मीडिया से जुड़ा हुआ है। कुछ ऐसे असफल लोग जो ना नेटवर्क मार्केटिंग किए हैं या किए भी है तो ऊपरी सतह पे किए हैं, लेकिन मीम्स बनाते हैं और लोगों को ये संदेश देते हैं केवल व्यूज़ के चक्कर में, केवल और केवल यूट्यूब फेसबुक में ख्याति प्राप्त करने के चक्कर में कि नेटवर्क मार्केटर की लाइफस्टाइल ऐसी होती है।
जी।
और आज के जो नौ युवा लोग सोशल मीडिया इंस्टाग्राम से जुड़े हुए हैं वो दिशा भ्रमित हो रहे हैं कि क्या ऐसी होती है। तो एक व्यंग्यात्मक प्रश्न है जो मैं आपको पूछना चाहूँगा, क्यों नेटवर्क मार्केटिंग नहीं करनी चाहिए?
जी। बहुत सुंदर सवाल आप पूछे हैं सर कि नेटवर्क मार्केटिंग क्यों नहीं करना चाहिए। जैसे कि सर मैं जब दूध बेच रहा था तो मेरा सपना था सर साइकिल से बाइक तक की, उससे ज़्यादा मैं सपना नहीं देख सकता था, इसलिए नेटवर्क मार्केटिंग नहीं करना चाहिए सर। जैसे कि मेरे पिताजी धोती पैजामा से पहनते थे, है ना, धोती पैजामा में रह जाते थे और आज मैं सूट तक के सफ़र किया हूँ, इसलिए नेटवर्क मार्केटिंग नहीं करना चाहिए सर। अगर बात करें सर कि वहाँ पे पंद्रह से बीस हज़ार मेरा इनकम था महीने का, और यहाँ पे मैं अगर बात करूँ तो टैक्स पे करता हूँ सर। मैं अगर मैं बात करूँ तो सालाना मैं अगर मैं महीने की बात करूँ तो बीस से पच्चीस हज़ार मेरा महीने का टैक्स ही जाता है। तो इसलिए नेटवर्क मार्केटिंग नहीं करना चाहिए सर।
यानी कि आप कहना चाहते हैं कि एक दूध वाला परिवार में आप जन्म लिए, वहाँ आपकी आखिरी मंजिल मोटरसाइकिल थी, लेकिन आज आप एक कार में चल रहे हैं।
जी। साइकिल थी। जी।
कौन सी कार वैसे चला रहे हैं आप धनंजय जी?
मैं आज की अगर बात करूँ सर तो मेरे पास ग्रैंड विटारा है नेक्सा का।
क्या बात है, कितने का है?
ये लगभग अट्ठारह लाख की गाड़ी में चलता है सर।
शानदार, 18 लाख की ग्रैंड विटारा, यानी कि बतौर दूध वाले के घर में जन्म लेके आखिरी मंजिल मोटरसाइकिल थी, इसलिए नेटवर्क मार्केटिंग नहीं करना चाहिए भाई कि फिर ग्रैंड विटारा जैसे ग्रैंड कार में चलना पड़ जाएगा। वहाँ इतनी इनकम होती थी दूध बेच के कि इनकम टैक्स तो हम जानते ही नहीं थे, यहाँ इतनी इनकम होती है कि जितना वहाँ कमाने की सोचते थे उतना टैक्स पटाते हैं।
जी जी।
वहाँ दूध बेचकर ज़्यादा से ज़्यादा धोती पैजामा तक पहुँचते और यहाँ सूट बूट तक पहुँच गए।
पहुँच चुके
बहुत ही शानदार धनंजय जी, और ये एक अद्भुत दुनिया है यार डायरेक्ट सेलिंग की। धनंजय, हम आगे आपसे और जुड़ेंगे कि आज आप YTM से बहुत कुछ प्राप्त किए हो।
जी।
आज आप एक यादव समाज के लिए भी बहुत बड़े एक मार्गदर्शक बने हो, डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में भी एक यूथ आइकन हो। आपकी उम्र अभी क्या है?
मेरी अगर उम्र की बात करूँ सर तो अट्ठाईस साल है।
28 साल है, तो बहुत ही युवा आप शानदार नेटवर्क मार्केटर हो।
जी।
तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज आपने YTM में इतनी बड़ी दुनिया का आपने अचीवमेंट हासिल किया है, कार हुआ आपका, सब कुछ हुआ, बड़ी अचीवमेंट हुई, महीने में 10 लाख से ऊपर का आपने चेक लिया, तो आप YTM क्यों बेस्ट है ये हमारे ऑडियंस को बताओ कि YTM क्यों बेस्ट है।
जी। जी। YTM की अगर बात करें सर तो बेस्ट YTM का पोर्टफोलियो अगर देखे जाए, प्रोडक्ट पोर्टफोलियो, तो मार्केट को क्या चाहिए सर? मार्केट को चाहिए सबसे सस्ते में सबसे अच्छा। ये बहुत बेहतरीन है सर, ये बेस्ट है। YTM का विजन सौ बिलियनियर नेटवर्क मार्केटिंग, जो कोई भी कंपनी का आज तक मैं ऐसा विजन नहीं देखा हूँ सर, जो विजन आपने बना के रखा है ये बहुत बेस्ट है सर। इनकम आज तक जो इनकम जो आता है, चाहे वो पचास लाख का क्यों ना इनकम हो, कभी भी मंगलवार से बुधवार नहीं हुआ है सर। ये बहुत बेस्ट है सर। अगर यहाँ पे अगर प्लान की अगर बात करें तो डबल बाइनरी कॉन्सेप्ट है सर, ये बेस्ट है सर। अगर अभी आपने स्टार्टअप किया सर के नारायण स्किल एकेडमी, ये एजुकेशन अगर मैं बात करूं दोस्तों तो सबसे बेस्ट है। अगर मैं बात करूं तो अगर कोई भी लीडर आपको ज्वाइन करता है और वो सपोर्ट नहीं कर पाता है तो हमारे YTM का एजुकेशन सिस्टम इतना स्ट्रांग है सर कि यो सोमवार को हमारा अगर प्लान को देख लिया तो वहाँ से सीखने को मिल जाएगा। प्रोडक्ट ट्रेनिंग की बात करें सर तो बुधवार को हमारा प्रोडक्ट ट्रेनिंग होता है। अभी सीजन अब SLSL चल, चलता था है ना, वो अगर देख लिया एक लीडर की कहानी तो वो बेस्ट है सर। मतलब एक लीडर अगर ज्वाइन किया है और वो सपोर्ट नहीं कर पाया, वो खसक गया, तो डायरेक्ट कंपनी उसको वहाँ तक की सपोर्ट करता है।
बहुत ही शानदार, यानी कि YTM में ऐसी अद्भुत एजुकेशन सिस्टम है, YTM का मिशन, YTM का विजन, YTM का प्रोडक्ट, YTM का मार्केटिंग प्लान अपने आप में आपको आंदोलित करती है, क्योंकि ये आपको बाजार में मिलेगा ही नहीं। और शानदार जो चीज़ है हमारी एजुकेशन सिस्टम कि आपको जिस भी व्यक्ति ने जन्म दिया YTM में, अगर वो एक्टिव नहीं है उसके बावजूद भी इस एजुकेशन सिस्टम से आप खुद को प्लग करके आप सफलता प्राप्त कर सकते हो।
जी।
बहुत ही शानदार धनंजय। फिर धनंजय, हम चाहेंगे कि आप एक आज मंजिल तक पहुँचे हो तो रास्ता का आपको बहुत ही शानदार अनुभव है।
जी सर।
सो हम चाहेंगे कि आप एक संदेश हमारे ऑडियंस को, YTM के ऑडियंस को, नेटवर्क मार्केटर्स को दीजिए कि क्या संदेश आप देना चाहते हैं डायरेक्ट सेलिंग को लेके, नेटवर्क मार्केटिंग को लेके, और यूथ के लिए नए जो लोग हैं डायरेक्ट सेलिंग का आज इच्छा शक्ति हो रही होगी जिनको इस बिजनेस को करने का, तो वो एक संदेश आप दीजिए।
जी जी। देखिए, मैं यादव परिवार से पैदा हुआ था और अगर ये सिस्टम अगर मेरे को नहीं मिलता तो यादव ही रह जाता और यादव मतलब तो आप देखते हैं कि कहीं ना कहीं दूध बांटने और गैया चराने तक के सीमित रह जाते हैं। लेकिन मेरे को एक चीज़ समझ में आया सर, अगर यूथ आइकन और नेटवर्क मार्केटर जो भाई है, अगर यहाँ सिस्टम में अगर प्लग होता है तो उसको तीन चीज़ करना चाहिए सर। तीन चीज़ में आता है, मैं एक उदाहरण से आपको बताना चाहूँगा। जैसे कि एक हमारा राम भगवान था, राम भगवान इसीलिए बना है सर कि उसने चौदह साल का वनवास किया। चौदह साल
यानी कि राम जी वन गए तो बन गए।
बन गए, राम जी वन गए तो बन गए, चौदह साल का वनवास किया तो वन में गया और उसने वनवास स्थिति काटा, इसलिए कहीं ना कहीं आज भगवान बना। तो मैं लीडर को बोलना चाहूँगा कि चौदह साल उसने वनवास किया, अगर कोई लीडर यहाँ पे सिस्टम में अगर चौदह महीने के लिए भी अगर घर से बाहर रहता है सर, चौदह महीने के लिए भी अगर घर से बाहर रहता है तो हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं यहाँ पे YTM में सफल हो जाता है।
बहुत ही शानदार,
दूसरा अगर स्थिति आता है सर, दूसरी स्थिति आता है कृष्ण भगवान की, तो कृष्ण भगवान की स्थिति रहता है सारथी का सर। सारथी अगर वो लीडर बन गया, लीडर बन गया, चौदह साल वनवास करने के बाद लीडर बन गया, तो सेकंड स्टेप जो आता है उसका सहयोग का, वो सहयोग एक लीडर को बनाने में करे, सारथी बन के उसको बनाने में करे, तो वो सेकंड स्टेप में अगर कृष्ण भगवान का कर लेता है तो अपना तीसरा स्टेप जो आता है वो विष्णु भगवान का रहता है। अगर आप समुद्र में भी अगर है सर, समुद्र में भी अगर सोए हैं, बीच समुद्र में भी सोए हैं, तो नेटवर्क मार्केटिंग से जो पैसा जो आ रहा है वो आता ही रहेगा सर। आप दस दिन रहे चाहे बीस दिन रहे बाहर रहे या सिस्टम में नहीं रहे तो भी आपको कहीं ना कहीं आपको मिलगा।
बहुत ही शानदार मैसेज देने का प्रयास आपने किया है धनंजय कि सबसे पहले आपको हार्डवर्क करना है, कड़ी मेहनत करना है, संघर्ष के प्रतीक बनना है।
जी।
जिस तरीके से त्याग का प्रतीक हमारे भगवान राम थे कि एक कल सुबह उनका राज्याभिषेक होने वाला था और पिताजी के एक शब्द पे वो जंगल की ओर चले गए। और जब आप कड़ी मेहनत करते हो, जब आप त्याग करते हो, जब आप तप करते हो, उसके बाद आप लीडर बनते हो।
जी।
और लीडर बनने के बाद जिस तरीके से आपने कृष्ण जी का उदाहरण दिया कि आप डुप्लीकेट कीजिए, आप सारथी बनिए और लोगों को जंग जिताइए, उनको भी डायमंड बनाइए, उनको भी ट्रिपल डायमंड बनाइए।
जी।
और उसके बाद जब आप विष्णु भगवान का उदाहरण दिए तो सीधी बात है, फिर उसके बाद आप पीसे इनका मन कीजिए। यानी कि आप अगर समुद्र के बीच सो रहे हो, मतलब हमारी नेटवर्क की भाषा में, हमारी YTM की भाषा में मौज करेंगे, मौज है, यानी कि आप आराम करिए, मौज करिए, तब भी वीकली मंथली आपको पे आउट जाएगा ही जाएगा।
ये इनकम जाएगा ही जाएगा।
तो यानी कि अर्ली रिटायरमेंट यहाँ पे धनंजय जी आप लोगों को बताना चाह रहे हैं। बहुत ही शानदार मैसेज धनंजय आपने दिया है। और जिस तरीके से धनंजय अपनी पूरी वार्ता के दौरान बताया कि आप गरीब घर में पैदा होते हो ये मायने नहीं रखता, चाहे वो कोई भी आपका जात पात हो, है ना, लेकिन अगर आप गरीब मर जाते हो तो ये मायने रखता है, इसमें बिल्कुल आपकी गलती है।
जी सर।
सो धनंजय, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आज आपके साथ रूबरू होके हमने भी बहुत कुछ सीखा और आपके माध्यम से अब हमारी ऑडियंस भी बहुत कुछ सीखेगी।
जी, जी।
बहुत जल्दी हम आपको फिर से बुलाएंगे और फिर से आपकी बड़ी उपलब्धि को हमारे चैनल के माध्यम से लोगों को दिखाएंगे।
जी सर।
सो दोस्तों, धनंजय सर को यहाँ पे हम बहुत बहुत धन्यवाद कहते हैं आज के इस इंटरव्यू में पार्टिसिपेट करने के लिए।
जी।
और आप सभी को मैं एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखें और जिस जगह भी आपको बढ़िया लगे, अच्छा लगे, तो आप कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करके उस पंक्ति को ज़रूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर आप YTM India से जुड़े हुए हैं तो अपने अंतिम से अंतिम टीम को, अपने अंतिम से अंतिम डाउनलाइन को, मेंबर को, अपने पहचान के लोगों को, अपने दोस्त यार को ये वीडियो का लिंक शेयर करें। Thank you so much. नमस्कार।